आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे पास प्रश्न है, उस वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके केंद्र दिए हुए हैं तीन कॉमा शून्य और वह y अक्ष को स्पर्श करता है। तो दोस्तों, हमें क्या कहा गया, हमें एक बिंदु दिया गया है, केंद्र बिंदु, और हमें कहा गया है कि जो वृत्त है वो y अक्ष को स्पर्श कर रहा है। तो हमें इसका समीकरण ज्ञात करना है। तो इसके लिए पहले हम इस प्रकार से ग्राफ बना लेते हैं। अब देखिए, इस पर एक वृत्त है, इस पर वृत्त है x अक्ष में जिसका केंद्र। तो देखिए दोस्तों, मान लेते हैं यहाँ इसका केंद्र क्या हो, O, और उसके निर्देशांक हमें दिए गए हैं कितना है, तीन शून्य तीन कॉमा शून्य, मतलब इसका केंद्र x अक्ष पर स्थित है, तो y अक्ष का y का मान क्या है यहाँ शून्य। अब यह y अक्ष को स्पर्श करता है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो y अक्ष है उसको यह स्पर्श कर रहा है और यह मूल बिंदु पर स्पर्श करेगा तो इसका केंद्र मूल बिंदु यहाँ इसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे, शून्य शून्य। तो अब इसे मान लेते हैं बिंदु A, इसे क्या मान लेते हैं, बिंदु A, और यहाँ केंद्र बिंदु ओ ए, तो ओ ए की दूरी हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ से दोस्तों हल करेंगे, केंद्र के निर्देशांक, वृत्त के केंद्र के निर्देशांक मान लेते हैं कि माना केंद्र के निर्देशांक h कॉमा के हो और त्रिज्या a हो, तो क्या हो जाएगा, केंद्र के निर्देशांक h कॉमा के बराबर दिया गया है तीन कॉमा शून्य, तो h का मान कितना हो गया तीन, k का मान कितना हो गया शून्य। अब हमें यहाँ से वृत्त की त्रिज्या निकालनी है दोस्तों। तो देखिए वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या बराबर क्या हो जाएगा, ओ ए, ओ ए के बराबर। और ओ ए निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो ओ ए के लिए हो जाएगा दोस्तों करनी के अंदर ओ ए की दूरी, तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी हमें दो बिंदुओं के निर्देशांक पता है की दूरी निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा एक्स टू ऋण एक्स वन का वर्ग धन वाई टू ऋण वाई वन का वर्ग। और यहाँ देखिए दोस्तों एक्स टू मान लेते हैं ए बिंदु के निर्देशांक क्या हो, एक्स वन वाई वन, और ये हो जाएगा इसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे, ओ बिंदु के निर्देशांक एक्स टू वाई टू, यही हो जाएंगे। तो यहाँ से देखिए एक्स वन की जगह क्या है शून्य, वाई वन की जगह भी शून्य, एक्स टू के बराबर जगह तीन और वाई टू की जगह शून्य। हल करते हैं तो क्या आएगा, करनी के अंदर एक्स टू की जगह तीन ऋण शून्य का वर्ग धन शून्य ऋण शून्य का वर्ग, और हल करेंगे तो हो जाएगा तीन तिया नौ, तो नौ करनी नौ, हल करने पे कितना आएगा तीन इकाई। तो यहाँ से हमारी त्रिज्या क्या होगी, वृत्त की त्रिज्या आर बराबर तीन इकाई। तो वृत्त की त्रिज्या आ गई और केंद्र के निर्देशांक पता है। तो अब वृत्त का समीकरण, तो यहाँ से हो जाएगा दोस्तों वृत्त का सामान्य मानक समीकरण क्या होता है उसकी सहायता से हम इसे हल करेंगे। ये हो जाएगा x ऋण h का वर्ग धन y ऋण k का वर्ग बराबर r का वर्ग। तो x ऋण h के जगह में क्या है, ये हो जाएगा x ऋण तीन पूरे का वर्ग धन y ऋण k के वर्ग जगह क्या है, k के जगह शून्य है, तो y ऋण शून्य का वर्ग बराबर r के जगह क्या है, तीन का वर्ग। हल करेंगे तो हो जाएगा x का वर्ग ऋण तीन दूनी छः एक्स धन तीन तिया नौ धन y का वर्ग बराबर तीन तिया नौ। दोस्तों नौ को बाईं ओर पक्षांतर करेंगे तो x का वर्ग ऋण छः एक्स धन y का वर्ग धन नौ ऋण नौ बराबर शून्य। जैसे धन नौ और ऋण नौ कट गए तो यहाँ समीकरण क्या आया, x का वर्ग धन y का वर्ग ऋण छः एक्स बराबर शून्य। यही हमारे अभीष्ट वृत्त का समीकरण होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।